हेलो, नमस्ते, सत श्री अकाल, अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, कैसे हैं आप लोग सब? मैं बहुत ही बढ़िया हूं और उम्मीद है आप लोग भी एकदम बढ़िया ही होंगे। दोस्तों, आज की इस वीडियो में मैं आपको बताने वाला हूं एक बहुत ही नायाब सा नुस्खा, एक बहुत ही बढ़िया सी home remedy जो कि आपकी kidneys की health को इम्प्रूव करने में आपको मदद करेगी। Kidneys हमारी बॉडी का एक बहुत ही इंपॉर्टेंट ऑर्गन होती हैं और हर समय हमारी बॉडी को हेल्दी बनाने के लिए काम करती रहती हैं। हमारी kidneys जो हैं इनको बोलते हैं कि ये एक तरह की केमिकल फैक्ट्रीज होती हैं जो कि हमारी बॉडी में बनने वाले अलग-अलग टॉक्सिन्स होते हैं उनको एलिमिनेट करने के लिए हर समय काम करती रहती हैं। इनफैक्ट अभी जब आप ये वीडियो देख रहे हैं इस समय भी आपकी kidneys काम कर रही हैं और जब सो जाते हैं आप रात को, जब आपको कुछ भी पता नहीं रहता है, उस समय भी आपकी kidneys आपकी बॉडी से इन टॉक्सिन्स को एलिमिनेशन करती रहती हैं, निकालती रहती हैं बाहर। और अगर किसी वजह से आपकी kidneys का ये जो काम करने की क्षमता है ये कम हो जाए तो उसकी वजह से ये टॉक्सिन्स आपकी बॉडी में जमा होने शुरू हो जाते हैं और इनका असर न सिर्फ आपकी kidneys पे पड़ता है बल्कि सिस्टम पे, हर एक बॉडी के सिस्टम पे इनका असर पड़ता है। तो बहुत ही इंपॉर्टेंट है कि हम अपनी kidneys को हेल्दी बनाने के लिए कुछ ना कुछ करते रहें, क्योंकि kidneys इतना इंपॉर्टेंट होने के बावजूद भी अनफॉर्चुनेटली सबसे ज़्यादा कम अटेंशन लेती हैं हमारा। यानी हम में से बहुत ही कम लोग ऐसे होते हैं जो कि अपनी kidneys को हेल्दी बनाने के लिए कुछ सोचते हैं या कुछ करते हैं। तो आज की इस वीडियो में जो home remedy मैं आपको बताने वाला हूँ ये एक बहुत ही बढ़िया अमेजिंग चीज़ है जो कि न सिर्फ आपकी kidneys के फंक्शनिंग को इम्प्रूव करेगी, न सिर्फ आपकी kidneys ko strong बनाएगी, न सिर्फ उनको अलग-अलग तरह की बीमारियों से बचाएगी, बल्कि अगर आपकी kidneys की में कोई ख़राबी आ जाती है तो उसकी वजह से आपकी बॉडी पे अलग-अलग सिस्टम्स पे जो असर आता है उससे भी आपको काफ़ी हद तक महफूज रखेगी। तो चलिए बिना किसी देरी के इस वीडियो को शुरू करते हैं और जानते हैं इस अमेजिंग home remedy के बारे में। हाय, मेरा नाम है dr saleem zaidi। मैं एक आयुर्वेदिक और यूनानी मेडिसिन एक्सपर्ट हूं और मेरा मिशन है आपको सही रास्ता दिखाना, सही तरीके से गाइड करना, जिससे कि आप एक सही, हेल्दी और Disease Free लाइफ जी सकें नेचुरल चीज़ों की मदद से। और इसी क्रम में आज मैं आपको बता रहा हूँ एक ऐसी अमेजिंग home remedy जो कि आपकी kidney health को इम्प्रूव करती है और kidneys की अलग-अलग तरह की जो बीमारियाँ होती हैं उनसे आपको सेफ रखती है। तो इस home remedy को बनाने के लिए दोस्तों सबसे पहली चीज़ जो आपको चाहिए वो है apple cider vinegar. Apple cider vinegar एक बहुत ही बढ़िया चीज़ है, एक एक्सीलेंट चीज़ है आपकी kidney health के लिए। अगर आप रेगुलरली इसको लेते हैं एप्पल साइडर विनेगर को, तो इसकी मदद से आपकी जो kidneys हैं वो टॉक्सिन्स को ज़्यादा अच्छी तरीके से एलिमिनेट कर पाती हैं। आपकी kidneys के अंदर जो एक्सेस मिनरल्स जमा होने लगते हैं जिसकी वजह से स्टोन बनने का ख़तरा बढ़ जाता है, वो एक्सेस मिनरल्स भी हमारी kidneys आसानी से फ्लश आउट कर देती हैं अगर आप एप्पल साइडर विनेगर लेते हैं तो। इसके साथ साथ एप्पल साइडर विनेगर लेने की वजह से आपकी जो kidneys के अंदर स्टोन बनने के जो चांसेस होते हैं वो कम हो जाते हैं, क्योंकि एप्पल साइडर विनेगर में साइट्रिक एसिड होता है जो न सिर्फ स्टोन्स के रिकरेंस को रोकता है बल्कि इसके साथ साथ कुछ तरह के स्टोन्स होते हैं जिनको डिसॉल्व करके बॉडी से, किडनी से निकाल भी देता है। अगर आप एप्पल साइडर विनेगर रेगुलरली लेते हैं तो उसकी वजह से आपका ब्लड शुगर भी मेंटेन रहता है, रेगुलेटेड रहता है और ब्लड प्रेशर भी कम होता है। इसकी वजह से क्या होता है, एक ऑप्टिमम माहौल बनता है हमारी kidneys के लिए और वो ज़्यादा हेल्दी रह पाती हैं, क्योंकि ये दोनों ही चीज़ें यानी ब्लड शुगर भी और ब्लड प्रेशर भी, ये दोनों ही चीज़ें हमारी kidney health को बहुत ही बुरी तरह से इफेक्ट करते हैं। तो आप कह सकते हैं कि एक बहुत ही बढ़िया चीज़ है एप्पल साइडर विनेगर, जो कि आपकी kidneys को हेल्दी बनाता है, उनकी फंक्शनिंग को इम्प्रूव करता है और वहाँ स्टोन बनने का जो ख़तरा होता है उसको कम कर देता है। और स्टोन्स की वजह से कई बार जो पेन होता है, क्योंकि जब स्टोन मूव करता है kidneys में तो बहुत ज़्यादा पेन आपको होता है, स्वेलिंग हो जाती है और इन्फेक्शन हो जाता है आपकी kidneys में। तो इन चीज़ों को ठीक करने में भी आपको काफ़ी ज़्यादा हेल्प करता है। kidney stones के पेन को भी कम करता है, इन्फ्लामेशन को भी कम करता है और इन्फेक्शन को भी कम करने में आपकी मदद करता है। दूसरा इंग्रेडिएंट जो कि इस home remedy को बनाने के लिए हमें चाहिए वो है क्रैनबेरी जूस। क्रैनबेरीज जो हैं दोस्तों ये बहुत ही बढ़िया मानी जाती हैं kidneys health के लिए। इनफैक्ट बहुत सारी स्टडीज़ हो चुकी हैं जिसमें ये पता चला है कि अगर आप क्रैनबेरीज़ को रेगुलरली इस्तेमाल करते हैं तो ये आपकी kidneys के अंदर इन्फेक्शन होने का जो चांस होता है उसको कम कर देती है। यानी यूटीआई अगर आपको बार बार होता है तो उस केस में क्रैनबेरीज़ आपके लिए बहुत ही ज़्यादा बेनिफिशियल होती हैं, क्योंकि क्रैनबेरीज जो हैं ये स्पेसिफिकली ई कोलाई बैक्टीरिया के अगेंस्ट बहुत एक्टिव होती हैं और 90% जो यूटीआई आपको होता है वो ई कोलाई की वजह से ही होता है। तो अगर आप रेगुलरली लेंगे क्रैनबेरीज को या इसके जूस को तो उसकी वजह से यूटीआई होने के चांसेस कम हो जाएंगे। और इसके साथ साथ एक चीज़ पाई जाती है क्रैनबेरीज के अंदर जिसको बोलते हैं क्यूनिक एसिड। तो क्यूनिक एसिड जो है ये स्पेशली पाया गया है कि आपकी kidneys के अंदर स्टोन का जो फॉर्मेशन होता है उसके चांसेस को कम कर देती है। और इसके साथ साथ एक माइल्ड डायूरेटिक भी होती है, तो उसकी वजह से जो हमारी kidneys की फंक्शनिंग होती है, फिल्ट्रेशन की जो कैपेसिटी होती है वो भी बढ़ जाती है। तीसरा इंग्रेडिएंट है लेमन। लेमन एक बहुत ही बढ़िया चीज़ है जो कि एक माइल्ड डायूरेटिक का काम करता है हमारी kidneys के लिए और हमारी kidneys के अंदर से जो टॉक्सिन्स होते हैं या जो बाई प्रोडक्ट्स होते हैं या जो वेस्ट प्रोडक्ट्स होते हैं उनके एलिमिनेशन में हेल्पफुल होता है, हमारी kidneys को क्लीन करने के लिए हेल्प करता है। इसके साथ साथ लेमन के अंदर भी सिट्रिक एसिड होता है, तो लेमन भी जो है ये एक तरह से आप कह सकते हो कि स्टोन्स के फॉर्मेशन को रोकता है। और इसके अंदर विटामिन सी होता है, तो विटामिन सी एक बहुत ही बढ़िया एंटीऑक्सीडेंट का काम करता है और kidneys के अंदर जो टूट फूट होती है, जो ऑक्सीडेटिव डैमेज होती है, उसकी हीलिंग के लिए, उसकी रिपेयरिंग के लिए बहुत ही ज़्यादा बढ़िया काम करता है। हनी के अंदर एंटी बैक्टीरियल, एंटी वायरल और एंटी फंगल प्रॉपर्टीज़ होती हैं, जिसकी वजह से ये हमारी kidneys को बहुत ज़्यादा प्रोटेक्ट रखता है इन्फेक्शन से। तो अगर आपको बार बार किडनी इन्फेक्शंस होते हैं तो उस केस में हनी का इस्तेमाल करना आपके लिए काफ़ी ज़्यादा बेनिफिशियल माना जाता है। इसके साथ साथ हनी जो है ये हमारी kidney function को भी इम्प्रूव करता है और यूरिन आउटपुट को बढ़ा देता है और हमारी kidneys के अंदर से जो क्रिएटिनिन का क्लियरेंस होता है उसको भी बढ़ा देता है। और ये सभी चीज़ें मिलके kidney health के लिए काफ़ी ज़्यादा बेनिफिशियल होती हैं।
इस home remedy को बनाने के लिए आपको एक बड़ा सा ग्लास चाहिए, पंजाबी टाइप का ग्लास ले लीजिए या फिर कोई बड़ा सा जार ले लीजिए। इस ग्लास में या जार में आपको मिलाना है 200 ml पानी और 200 ml cranberry juice. Make sure करिएगा कि जो क्रैनबेरी जूस आप ले रहे हैं वो अनस्वीटेंड होना चाहिए, यानी उसमें एडेड शुगर नहीं होनी चाहिए, प्योर नेचुरल होना चाहिए क्रैनबेरी जूस। इन दोनों चीज़ों को आपस में मिला लीजिए और उसके अंदर डालिए एक tablespoon apple cider vinegar, एक आधा नींबू ले लीजिए, उसका रस ले लीजिए, उस रस को आप इसमें डाल दीजिए आधे नींबू के, और इसके साथ साथ एक या दो चम्मच आपको इसमें डालना है शहद। अगर आप कोई डायबिटिक पेशेंट हैं तो उस केस में आप शहद की जगह कोई और नेचुरल स्वीटनर डाल सकते हैं। फॉर एग्जांपल आप स्टीविया पाउडर डाल सकते हैं या फिर आप शुगर फ्री पाउडर भी इसमें डाल सकते हैं। इन सभी चीज़ों को आपस में डाल के अच्छी तरह से मिला लीजिए और ये जो ड्रिंक आपका बना है, जो पानी आपका बना है, इसको आपको लेना है सुबह सुबह खाली पेट। अगर आप एक बार में इतना सारा पानी नहीं पी सकते हैं, इतना सारा ड्रिंक नहीं पी सकते हैं, क्योंकि करीब 400 ml के आसपास आपको ये ड्रिंक बनेगा, तो अगर आप एक साथ इतना सारा नहीं पी सकते हैं तो इसमें से आप आधा ले लीजिए सुबह नाश्ते से पहले, यानी खाली पेट, और आधा जो आपका बचेगा उसको आप ले लीजिए दोपहर का खाने से खाने से एक घंटा पहले। अगर सुबह खाली पेट आप एक साथ इसको ले लेते हैं तो वो ज़्यादा बेटर होता है, ज़्यादा अच्छे रिजल्ट्स उससे आपको मिलते हैं, लेकिन इट ऑल डिपेंड्स कि आपकी कितनी कैपेसिटी है, तो आप इसको दो पार्ट में डिवाइड भी कर सकते हैं। इस ड्रिंक के साथ साथ, इस home remedy के साथ साथ मेक श्योर करें कि आप दिन भर में बार बार पानी ज़रूर पीते रहें। कम से कम 10 से 12 ग्लास आपको पानी ज़रूर पीना चाहिए रोज़ाना। अच्छी नींद लेनी चाहिए आपको, alcohol और टोबैको वगैरह नहीं खाने चाहिए। खाना खाने में कोशिश करनी चाहिए नेचुरल चीज़ों को आप लीजिए, ज़्यादा से ज़्यादा फ्रूट्स लीजिए, ज़्यादा से ज़्यादा सैलेड्स आप खाइए, वेजिटेबल्स खाइए, नॉन वेज आइटम्स से जितना हो सके उतना बचिए। कुछ ये एक ऐसी बेसिक चीज़ें हैं जो कि आपको ज़रूर फॉलो करनी चाहिए। स्ट्रेस एक ऐसी चीज़ है जो कि आपकी बॉडी के हर एक सिस्टम पे असर डालती है, इंक्लूडिंग योर kidneys. तो कोशिश करिए कि स्ट्रेस फ्री रहने की, अच्छी तरह से कोई ऐसी हॉबी डेवलप करिए जिससे कि आपकी स्ट्रेस कम हो और आप एक हेल्दी और खुशी वाली लाइफ जी सकें, जिससे आपकी kidneys भी हेल्दी रह सकें। तो दोस्तों, इस home remedy को आप रेगुलर इस्तेमाल करेंगे तो करीब 14 से 15 दिन के अंदर ही आपको फ़र्क दिखना शुरू हो जाएगा। अगर आपकी kidneys में कोई भी प्रॉब्लम है तो उस किडनी की प्रॉब्लम को सॉल्व करने में भी आपको काफ़ी ज़्यादा हेल्पफुल होगी। Kidneys के फिल्ट्रेशन रेट को भी ये बढ़ाएगी और अगर आपको स्टोन की प्रॉब्लम रहती है तो स्टोन्स को फ्लश आउट करने में, स्टोन्स को ब्रेक करने में और स्टोन्स की वजह से जो दर्द वगैरह आपको होता है उसको ठीक करने में भी हेल्पफुल होगी। रिकरेंट यूटीआई की अगर प्रॉब्लम आपको रहती है, जो कि लेडीज़ के अंदर बहुत ही कॉमनली पाई जाती है, तो उस केस में भी ये काफ़ी अच्छी आपको रिजल्ट प्रोवाइड करेगी। तो एक तरह से आप कह सकते हैं कि ओवरऑल जो किडनी की health है उसको इम्प्रूव करके आपको इस तरह की सभी बीमारियों में काफ़ी ज़्यादा अच्छे रिजल्ट्स इस home remedy की मदद से मिलेंगे। तो इसको आप रेगुलरली इस्तेमाल कर सकते हैं। अब बारी आती है आपके सवालों की। तो आज का पहला सवाल जो मैं ले रहा हूँ यह है मिस्टर दीपक माथुर का।
इन्होंने एक मैंने वीडियो बनाई थी ब्लड प्रेशर के ऊपर, तो उस पर अपना कमेंट दिया है। इनका कमेंट है कि sir is there any Ayurvedic medicine to replace Ecosprin Gold ten M G, I have to take this medicine daily at night. यानी इनका कहना है कि इकोस्प्रिन टैबलेट लेते हैं रोज़ाना रात को, तो क्या इसकी जगह पे कोई ऐसी आयुर्वेदिक मेडिसिन है जो कि ये ले सकते हैं? तो दोस्तों सबसे पहली चीज़ तो मैं आपको हमेशा कहता हूँ कि अगर आपकी कोई भी एलोपैथिक दवाई चल रही है जो कि आपके डॉक्टर ने आपको आपकी बीमारी के अकॉर्डिंगली प्रेस्क्राइब करी है, तो कभी भी आपको एब्रप्टली एकदम से उसको बंद नहीं करना है और उसकी जगह पे कोई आयुर्वेदिक मेडिसिन शुरू नहीं करनी है। हाँ, आप उसके साथ में ज़रूर आयुर्वेदिक दवाइयाँ ऐड कर सकते हैं, जिसकी वजह से क्या होगा कि आपको जो एफिकेसी है उन दवाइयों की वो और ज़्यादा बढ़ जाएगी और फिर धीरे धीरे आप स्विच ओवर कर सकते हैं। जैसे जैसे आपकी रिपोर्ट्स नॉर्मल आनी शुरू हो जाएंगी, जैसे जैसे आपकी कंडीशन में सुधार आना शुरू हो जाएगा, तो आप अपनी एलोपैथिक दवाई को वो भी अपने डॉक्टर के परामर्श के हिसाब से धीरे धीरे कम कर सकते हैं और उसकी जगह पे आयुर्वेदिक दवाई को ऐड ऑन कर सकते हैं। जहाँ तक बात है कि कौन सी ऐसी दवाइयाँ हैं जो कि आपके खून को पतला करती हैं इकोस्प्रिन की तरह, तो इसके लिए दोस्तों अर्जुन की छाल और लहसुन, ये दो ऐसी चीज़ें हैं जो कि साइंटिफिकली प्रूवन है कि ये आपके खून को पतला करती हैं और खून के अंदर थक्का जमने की जो कैपेसिटी होती है उसको कम कर देती हैं। तो ये दो चीज़ें हैं जो कि आप इस्तेमाल कर सकते हैं, अर्जुन की छाल और लहसुन। लहसुन को अगर आप कच्चा खाएंगे तो बहुत बढ़िया है, अगर कच्चा नहीं खा सकते हैं तो उसका सप्लीमेंट आप ले सकते हैं। बट जो भी चीज़ आप लें उसके साथ साथ अपनी जो एलोपैथिक दवाई चल रही है उसको एज इट इज़ कंटिन्यू रखें, शुरू में एकदम से बंद नहीं करें अनटिल एंड अनलेस आपका जो रिपोर्ट है वो सही आनी शुरू हो जाती है और फिर आपके डॉक्टर आपको सजेस्ट करते हैं कि आप अपनी जो इकोस्प्रिन है वो धीरे धीरे बंद कर दीजिए या उसकी डोजेज जो है वो कम कर दीजिए। आज का दूसरा सवाल मैं ले रहा हूँ फ्रांसिस्का जॉर्ज का। फ्रांसिस्का जॉर्ज ने ये सवाल पूछा है स्पिरुलिना वाली मेरी वीडियो पर। इनका कहना है कि डॉक्टर सर जी, मैं चार ईयर्स से डायबिटिक पेशेंट हूँ, लेकिन साठ ईयर्स की वीक पेशेंट हूँ, तो क्या मुझे इस मेडिसिन से फ़ायदा होगा या नहीं? या मेडिसिन मतलब ये स्पिरुलिना की बात कर रही हैं। इसके अलावा दूसरा कमेंट इनका है कि मैं सुबह ब्रेकफास्ट से पहले डायनाग्लिप्ट एम लेती हूँ और रात में Glyciphage M S R one gram लेती हूँ, खाने के बाद लेती हूँ इसको, और ब्लड को पतला करने के लिए Ecosprin A V seventy five लेती हूँ। तो फ्रांसिस्का जॉर्ज जी, आप जो दवाइयाँ ले रही हैं उनको एज इट इज़ लेते रहिए अनटिल एंड अनलेस आपके डॉक्टर उसको बंद करने की सलाह नहीं देते हैं। उसके साथ डेफिनेटली आप स्पिरुलिना को ले सकती हैं, क्योंकि स्पिरुलिना जो है ये आपके ब्लड शुगर को रेगुलेट करने में हेल्प करेगा। इसके साथ साथ क्योंकि आप काफ़ी ज़्यादा वीक हैं तो आपकी वीकनेस को भी ठीक करने के लिए बहुत अच्छी चीज़ है। काफ़ी ज़्यादा अच्छा न्यूट्रिशन इसमें होता है, बहुत सारे न्यूट्रिएंट्स, प्रोटीन्स, विटामिन्स और बाकी चीज़ें इसमें आपको मिलती हैं जो कि आपके अंदर खून की कमी को भी दूर करती हैं, मसल्स को भी Strong बनाती हैं, आपकी हड्डियों को और जोड़ों को भी मजबूत बनाती हैं। और इसके साथ साथ क्योंकि आपकी शुगर पे भी काफ़ी अच्छा इसका इफेक्ट होता है, तो एक सप्लीमेंट है जो कि आप आराम से ले सकती हैं। बट हमेशा मेक श्योर करिएगा कि आपकी जो दवाई चल रही है उसको एकदम से बंद नहीं करना है, जैसा कि मैंने पिछले सवाल में भी आपको बताया था। तो अपनी दवाई को चलने दीजिए, उसके साथ में स्पिरुलिना डेफिनेटली आप ले सकती हैं, आपको काफ़ी अच्छा इससे लगेगा, कमज़ोरी आपकी काफ़ी जल्दी इससे दूर होती हुई आपको लगेगी। एक चुस्त दुरुस्त और अच्छी लाइफ, एक हेल्दी लाइफ आपको महसूस होगी, अपनी बॉडी के अंदर जो एनर्जी है उसमें काफ़ी इंप्रूवमेंट आपको दिखेगा। तो दोस्तों मुझे उम्मीद है आज की ये वीडियो आपको ज़रूर पसंद आई होगी और इस वीडियो से आपने आज कुछ ना कुछ नया भी ज़रूर सीखा होगा। अगर ये वीडियो आपको पसंद आई है तो इसे एक लाइक ज़रूर दीजिएगा। चैनल पर अगर नए हैं और अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया है तो चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कर लीजिए और बेल आइकन भी प्रेस कर दीजिए ताकि आने वाले समय में भी जितनी वीडियोज़ आएँ वो सभी आपको समय रहते देखने को मिल जाए। इसके साथ साथ अगर आपके भी कुछ सवाल हैं तो आप कमेंट सेक्शन में मुझसे पूछ सकते हैं, या फिर अगर आप कुछ और जानना चाहते हैं, किसी और तरह की वीडियोस आने वाले समय में देखना चाहते हैं तो वो सजेशंस भी आप हमें कमेंट बॉक्स में दे सकते हैं। तो चलिए इसी के साथ मैं डॉक्टर सलीम आपसे विदा चाहता हूँ इस वादे के साथ कि फिर मिलूंगा आपसे इसी चैनल पर एक नई बढ़िया सी वीडियो के साथ। तब तक के लिए अपना बहुत ध्यान रखिए, हंसते रहिए, मुस्कुराते रहिए, रोज़ कुछ ना कुछ नया सीखते रहिए ताकि आप रह सकें Healthy Hamesha.